भारती टीम इस समय साउत अफरीका के तौरे पर है जहां पर दूसरे टेस्ट मैच खेला जा रहा है आपको बता दें भारत और साउत अफरीका के बीच में दूसरे टेस्ट मैच जोहानिस वर्ग के वंडरर्स मैदान पर खेला जा रहा है मैच के चौथे दिन सोबै से ही काफी ज़्यादा बारिस हो रही है और पूरे दिन बारिस होने की संभावना जताई जा रही है इसके अलावा ये बारिस से पांचवे दिन भी जारी रह सकती है ऐसे में भारतिय क्रिकेट फेंस के लिए इसे एक बड़ी खोसकवरी माना जा रहा है दरसल दूसरे टेस्ट मैच में भारतिय टीम पीछे खड़ी हुई है और ऐसा लग रहा है कि साउथ अफरीका की टीम दिये गए लक्ष को हासिल कर लेगी आपको बता दें भारतिय टीम ने साउथ अफरीका को 240 रनों का लक्ष दिया है जिसके जबाब में साउथ अफरीका की टीम 118 रन बना चुकी है और सिर्फ दो विकेटे ग्रे है अगर भारतिय गेंदवाज अच्छी गेंदवाजी करके टीम इंडिया की बापसी कराते हैं तो तो ठीक है नहीं तो भारतिय टीम तो यहीं चाहेगी कि अब बारेस हो जाए और इस मैच को ड्रॉपर खत्म कर दिया जाए आपको बता दें भारत और साउथ अफरीका के बीच में तीन टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जा रही है जिसमें पहला टेस्ट मैच भारतिय टीम ने जीता था तो भहीं दूसरे टेस्ट मैच में साउथ अफरीका आगे नजर आ रही है अगर इस टेस्ट मैच को South Africa जीत लेती है तो सीरीज 1-1 की बराबरी पर आ जाएगी आपकी राय में दूसरे टेस्ट मैच कौन सी टीम जीत सकती है आप अपनी राय नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूलें